요한계시록 19장 7절의 말씀 보겠습니다.
आइए हम प्रकाशित वाक्य अध्याय 19 आयत 7 पर एक नजर डालें।
우리가 즐거워하고 크게 기뻐하여 그에게 영광을 돌리세.
आओ हम आनंदित और मगन हों और उसकी स्तुति करें, क्योंकि मेमने का विवाह पहुंचा है और कौन तैयार किया गया है, उसकी दुल्हन ने अपने आप को तैयार कर लिया है।
어린 양의 혼인기가 이르렀고 누가 예비되었다고요? 그 아내가 예비되었으니 그에게 허락하사 빛나고 깨끗한 세마포를 입게 하셨으니 이 세마포는 성도들의 옳은 행실이로다 하더라.
उसको शुद्ध और चमकदार महीन मलमल पहनने का अधिकार दिया गया, क्योंकि उस महीन मलमल का अर्थ पवित्र लोगों के धर्म के काम है। आयत 9।
9절입니다.
तब स्वर्गदूत ने मुझसे कहा, यह लिख, धन्य कौन है कि धन्य वे हैं जो मेमने के विवाह के भोज में बुलाए गए हैं।
천사가 내게 말하기를 기록하라. 어린 양의 혼인잔치 청함을 입은 자들이 어떠하다고요?
फिर उसने मुझसे कहा, ये वचन किसके वचन है?
복이 있도다 하고 내게 말하되 이것은 누구의 말씀이라고요?
परमेश्वर के सत्य वचन हैं।
하나님의 참되신 말씀이라고 되어 있습니다. 어머니 하나님도 반드시 존재하신다는 이 사실을 이미 2000년 전에도 비유 속에서 다 설명을 주셨고 사도 요한에게 계시를 주시면서 어린 양에게는 틀림없이 어린 양의 아내가 있다.
परमेश्वर ने 2000 साल पहले दृष्टांत के माध्यम से इस तथ्य को पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि माता परमेश्वर निश्चित रूप से मौजूद हैं। साथ ही जब उन्होंने प्रेरित यूहन्ना को प्रकाशन दिया तो उन्होंने एक बार फिर पुष्टि की कि मेने की एक पत्नी होनी चाहिए।
이 사실을 다시 한번 확인시켜 주시고 있습니다. 이것은 또 누구의 말씀이라고 했냐면 하나님의 참되신 말씀이에요.
ये किसके वचन हैं? ये वचन परमेश्वर के सत्य वचन हैं। ये कोई कहानियां नहीं हैं जिन्हें किसी ने बनाया है या आत्मिक प्राणियों या स्वर्गदूतों के शब्द नहीं हैं।
뭐 사람이 지어낸 얘기가 하늘의 영물이나 천사들이 하는 얘기가 아니고 하나님께서 직접 하신 말씀이다.
ये स्वयं परमेश्वर के वचन हैं। पवित्र आत्मा के युग में परमेश्वर स्वयं इस पृथ्वी पर आए और हमें यह सत्य सिखाया।
성령시대 이 땅에 오셔서 친히 우리 자녀들에게 말씀을 주셨고
उन्होंने हमें 2000 साल पहले और यिर्मयाह और यशायाह जैसे भविष्यद्वक्ताओं के समय में वही शिक्षा दी थी।
2000년 전에도 그 가르침의 말씀을 주셨고 예레미야 선지자 시대 또 이사야 선지자 시대 이 구약 선지자들을 통해서 예루살렘의 존재를 이미 예언 가운데 전부 설명해 놓지 않았습니까?
क्या उन्होंने पुराने नियम में भविष्यद्वक्ताओं के माध्यम से यरूशलेम के अस्तित्व की व्याख्या नहीं की?
이사야 62장에도 보면 예루살렘을 누가 세우신다고요?
यशायाह की पुस्तक अध्याय 62 के अनुसार कौन यरूशलेम को स्थिर करेगा? परमेश्वर यरूशलेम को स्थिर करते हैं।
하나님께서 이제 세우신다는 의미는 우리 인류 인생들에게 알려주시고 공포하시겠다는 의미 아니겠습니까?
क्या इसका मतलब यह नहीं है कि परमेश्वर स्वयं सारी मानव जाति के लिए उसकी घोषणा करेंगे? लगभग 2000 साल पहले स्वर्गीय विवाह भोज के दृष्टांत के माध्यम से परमेश्वर ने हमें सिखाया कि मसीह अर्थात दूल्हे के साथ साथ मसीह की पत्नी भी है और उनके द्वारा मानव जाति को अनंत जीवन दिया जाएगा।
2000년 전에도 천국 혼인잔치 비유를 통해서 신랑 되신 그리스도와 더불어서 그리스도의 아내가 분명히 있다는 사실을 알려주시면서 그 아내를 통해 우리 인류 인생들에게 영원한 생명을 주시겠다. 그분은 우리 자녀들의 입장에서는 우리의 어머니시라는 이 사실을 갈라디아 4장을 통해서도 분명 하나님께서 설명해 놓으셨습니다.
साथ ही गलातियों अध्याय 4 में परमेश्वर ने अपनी संतानों को स्पष्ट रूप से समझाया कि वह हमारी माता हैं।
그래서 하나님께서 통치하시는 그 세계에는 분명 어린 양의 혼인잔치가 있는 세계입니다.
इस प्रकार उस दुनिया में जहां परमेश्वर राज्य करते हैं, मेने का विवाह भोज होता है।
तब क्या मेमने के विवाह भोज का अस्तित्व पिता परमेश्वर और माता परमेश्वर के अस्तित्व को नहीं दर्शाता है?
그럼 어린 양의 혼인잔치가 존재한다는 것은 틀림없이 아버지 하나님, 어머니 하나님이 존재하신다는 의미 아니겠습니까?